हेलो दोस्तों, लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कशन किया था कुछ numericals पे, किसके, कौन से टॉपिक पे, gas refrigeration system पे। उसी डिस्कशन को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। अब नेक्स्ट numerical देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। In a gas refrigeration plant pressure and temperature at the inlet to the compressor are कितने कितने हैं, 1 bar and 10 degree centigrade. 1 bar pressure है कंप्रेसर के इनलेट पे और 10 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है। उसके बाद इस एयर को it is compressed to 4 bar, इसके बाद इस एयर को 4 बार तक कंप्रेस कर दिया है। फिर लिखा है air is then cooled to 30 degree centigrade, 30 degree centigrade तक इसको कूल किया गया है कूलर में, और compression and expansion follows 1 PV raise to power 1.35 equal to constant and PV raise to power 1.3 equal to constant, then find COP. तो यहां से हमें एक बात तो पता चली कि कंप्रेशन एंड एक्सपेंशन क्या है, आइसेंट्रोपिक नहीं है। आइसेंट्रोपिक नहीं है तो कौन से है, ये वाली प्रोसेस कौन सी बोलेंगे इसको, पॉलीट्रोपिक। ये प्रोसेस कौन सी है, पॉलीट्रोपिक प्रोसेस है, जिसमें एडियाबैटिक सॉरी पॉलीट्रोपिक इंडेक्स की वैल्यू आपको गिवन है, यानी कि N1 की वैल्यू 1.35 है और N2 की वैल्यू 1.3 है। ये दोनों प्रोसेस दे रखी है। इसको पहले क्वेश्चन को अच्छे से एनालाइज करते हैं। तो सबसे पहला काम क्या है हमारा, जो भी डाटा गिवन है वो सारा का सारा डाटा हमें इकट्ठा करना, निकालना, और बहुत अच्छे से एनालिसिस करेंगे क्वेश्चन का, क्योंकि आपको पता है क्वेश्चन जब तक आपको अच्छे से समझ में नहीं आएगा तब तक हम उसको सॉल्व नहीं कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन को पहले अच्छे से एनालाइज करते हैं, इसका इसमें से जो गिवन डाटा है वो सारा का सारा बाहर निकालते हैं, उसके बाद क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले इसका डायग्राम बनाते हैं। देखो टीएस डायग्राम भी बना सकते हो, लेकिन टीएस डायग्राम में थोड़ी सी प्रॉब्लम ये आएगी कि ये दोनों प्रोसेस क्या है, आइसेंट्रोपिक नहीं है, पॉलीट्रोपिक है। तो हम पीवी डायग्राम बना लेते हैं, कोई बात नहीं, हम क्या बना लेते हैं, पीवी डायग्राम। तो सबसे पहले बनाएंगे इसका PV diagram. PV, PV diagram आपको पता है इस टाइप से बनता था। और पॉलीट्रोपिक प्रोसेस में और एडियाबैटिक प्रोसेस में, ये दोनों प्रोसेस आपकी कौन सी है, पॉलीट्रोपिक या एडियाबैटिक। यहां पर है पॉलीट्रोपिक, तो स्लोप का ज्यादा डिफरेंस, डिफरेंस नहीं होता है, नियर अबाउट इसी टाइप से लाइन आती है, तो इसलिए इसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि आपका डायग्राम गलत बना है, ऐसा कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। तो इस डायग्राम देख लेते हैं, ये हुआ डायग्राम 1 टू 2 प्रोसेस ये वाली होगी, 2 टू 3, फिर 3 टू 4 एंड देन 4 टू 1। तो ये आपकी प्रोसेस हो गई। 1 टू 2 प्रोसेस कंप्रेसर में होती है, आपको पता है, ये प्रोसेस कूलर में होती है, ये प्रोसेस एक्सपेंडर में होती है, और ये 4 टू 1 रेफ्रिजरेटर में होती है। तो ये हमें डायग्राम पता चल गया। अब एनालिसिस करते हैं क्वेश्चन का, इस डायग्राम को भी साथ में ध्यान में रख के। क्या है देखो, इन ए gas refrigeration प्लांट, तो सब, सबसे पहले तो हमें पता चल ही गया है कि ये gas refrigeration प्लांट है।
उसके बाद pressure and temperature at the inlet to the compressor are 1 bar and 10 degree centigrade. यानी कि कंप्रेसर का जहां पर इनलेट है वहां पर आपको प्रेशर भी गिवन है और टेम्परेचर भी गिवन है। तो देख लेते हैं कंप्रेसर का इनलेट। कंप्रेसर का इनलेट कहां पर होगा? 1 पॉइंट पे, क्योंकि 1 टू 2 जो प्रोसेस है वो क्या हो रही है? कंप्रेशन है, कंप्रेसर में हो रही है। तो कंप्रेसर का इनलेट 1 पे होगा और एग्जिट कहां पर होगा? 2 पर होगा। तो 1 पॉइंट पे आपको प्रेशर भी गिवन है और टेम्परेचर भी गिवन है। तो हम यहां पर लिख लेते हैं, सबसे पहले लिख लेते हैं प्रेशर P1। P1 कितना गिवन आपको? 1 बार। इसको एक बार बार में ही रखते हैं, अगर जरूरत पड़ेगी तो इसको चेंज कर लेंगे। फिर टेम्परेचर T1 भी गिवन है, T1, T1 कितना है? 10 डिग्री सेंटीग्रेड। बट इसको केल्विन में जरूर कन्वर्ट करेंगे क्योंकि ये हमें जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। प्लस 273 ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा ये 283 केल्विन। उसके बाद, उसके बाद क्या है? Respectively and it is compressed to 4 bar. इसको चार, 4 बार तक कंप्रेस किया गया। कंप्रेसर में इनलेट हुआ, फिर इसको, इसको कंप्रेस किया गया 4 बार तक, यानी कि ये 2 पॉइंट पे पहुंच गए। कहां पहुंच गए? 2 पॉइंट पे। कंप्रेशन कंप्रेसर में ही होता है। इसको कंप्रेस करने के बाद प्रेशर आया आपके पास 4 बार, ये वाली वैल्यू। तो यानी कि P2 आपको गिवन है, P2 की वैल्यू 4 बार। अब उसके बाद क्वेश्चन देखते हैं, air, air is then cooled to 30 degree centigrade. ठीक है, ये प्रोसेस कूलर में हो रही है, इसको हम बाद में देखेंगे। सबसे पहला वर्ड जो है हमारा काम का है वो एयर। यहां पर क्या है? एयर। रेफ्रिजरेंट क्या है आपके पास? रेफ्रिजरेंट है आपके पास एयर। रेफ्रिजरेंट आपके पास है एयर, और एयर इज देन कूल्ड, इस पॉइंट पे पहुंच गए थे। इसके बाद कह, कह रहा है कि air is then cooled to 30 degree centigrade. Cooling process कहां हो रही है? कूलर में। तो कूलर में कूलिंग होने के बाद कूल्ड टू कहां तक कूल किया उसको? 30 डिग्री सेंटीग्रेड तक। यानी कि ये T3 पॉइंट का टेम्परेचर बता रहा है 30 degree centigrade. T3 equal to 30 degree centigrade. 30 degree centigrade का मतलब प्लस 273 इसमें ऐड करेंगे तो हो जाएगा 303 केल्विन। ये आपके पास T3 की वैल्यू आई। और क्या गिवन है, यहां तक पहुंच गए हम क्वेश्चन में। उसके बाद if compression and expansion follows, तो पहले वाला किसके लिए है? कंप्रेशन के लिए, और दूसरे वाला एक्सपेंशन के लिए, क्योंकि बाद में रिस्पेक्टिवली लिखा हुआ है। रिस्पेक्टिवली का मतलब यही है कि पहले वाले के लिए पहला वाला, कंप्रेशन के लिए ये वाली वैल्यू और एक्सपेंशन के लिए ये दूसरे वाली वैल्यू। तो सबसे पहले देखते हैं कंप्रेशन। कंप्रेशन वाली प्रोसेस कौन सी है? 1 2 2। तो ये वाली प्रोसेस के लिए PV raise to power 1.35 equal to constant. तो तो कंप्रेशन के लिए कम कंप्रेशन कहां पे से हो रहा है, वन टू टू में, वन टू टू में, वन टू टू प्रोसेस क्या गिवन है आपको, PV raise to power 1.35 equal to constant. और दूसरे वाली एक्सपेंशन, एक्सपेंशन के लिए ये वाला आएगा। एक्सपेंशन प्रोसेस कहां से कहां तक हो रही है, थ्री टू फोर, यानी कि इस प्रोसेस की बात कर रहा है वो। थ्री टू फोर वाली प्रोसेस के लिए गिवन है आपको PV raise to power 1.3 equal to constant. तो ये हो गया आपके पास एक्सपेंशन प्रोसेस के लिए। तो एक्सपेंशन प्रोसेस, एक्सपेंशन कहां से कहां तक हो रही है, थ्री टू फोर, इसके लिए गिवन है आपको PV raise to power 1.3 equal to constant. Okay, तो इसमें जो गिवन है आपको ये एडियाबैटिक इंडेक्स, इसको N1 लिख लेते हैं। N1 की वैल्यू गिवन है आपको 1.35 और N2 लिख लेते हैं एक्सपेंशन वाले को, N2 की वैल्यू गिवन है 1.3, जो ये वाली है, ये एडियाबैटिक सॉरी पॉलीट्रोपिक इंडेक्स की वैल्यू, ये वाली वैल्यू कौन सी है, पॉलीट्रोपिक इंडेक्स की वैल्यू। ओके, हमें सीओपी निकालनी है, तो सीओपी निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, सबसे पहले तो हम क्या करते हैं इस क्वेश्चन में टेम्परेचर्स जो है गिवन नहीं है उन टेम्परेचर की वैल्यू निकाल लेते हैं। देखो हमारे पास एक और बड़ी प्रॉब्लम यह है कि ये प्रोसेस जो है आइसेंट्रोपिक नहीं है। आइसेंट्रोपिक नहीं है तो हम डायरेक्ट वो वाला फॉर्मूला नहीं लगा सकते। कौन सा लिख लेते हैं इसको, COP is equal to one by R P की power gamma minus one by gamma minus one. ये फॉर्मूला हम अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर ये फॉर्मूला अप्लाई नहीं कर सकते हैं तो क्या करना पड़ेगा हमें, सीओपी के लिए डायरेक्टली निकालना पड़ेगा R E divide by work input, net, net work input. तो ये वाला फॉर्मूला हम यहां पर लगाएंगे। ये फॉर्मूला लगाएंगे तो पहले आर ई की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, फिर वर्क इनपुट की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो पहले टेम्परेचर्स निकाल लेते हैं। टेम्परेचर हम यहां से निकाल सकते हैं, बाकी के जो दो गिवन, नॉन गिवन टेम्परेचर है, देखो दो टेम्परेचर तो आपके पास है, कौन सा, T1 है और T3 भी है। T2 और T4 की वैल्यू निकाल लेते हैं पहले। T, T2 और T4 की वैल्यू निकालने के बाद क्वेश्चन को आगे देखेंगे कि कैसे इसको सोल्व करना है। तो पहले T2 की वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे, देखो T2 by T1 is equal to P2 by P1 raise to power 1.35 minus one divide by 1.35। ये इक्वेशन हम लगा सकते हैं क्योंकि ये इक्वेशन आइडियल गैस के लिए, और आइडियल एयर क्या है, आइडियल गैस ही है। एयर को हम क्या मानते हैं, आइडियल गैस। और यहां पर लिखा भी है रेफ्रिजरेंट क्या है आपका, एयर है।
तो एयर के लिए आइडियल गैस की ये इक्वेशन हम लगा सकते हैं, और ये इक्वेशन चाहे आप पॉलीट्रोपिक के लिए लगाओ चाहे एडियाबैटिक के लिए लगाओ। यहां पर अगर एडियाबैटिक के लिए लगाओगे तो गामा आ जाएगा और पॉलीट्रोपिक के लिए लगाओगे तो क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा। तो ये प्रोसेस हम आराम से लगा सकते हैं। और 1.35 ही क्यों लिखा, क्योंकि ये प्रोसेस कौन सी प्रोसेस पे लगाया हमने, 1 टू 2 वाली प्रोसेस पे। और 1 टू 2 प्रोसेस में क्या है, PV raise to power 1.35 equal to constant. तो हम यहां पर लिख भी लेते हैं, ये है 1 टू 2 प्रोसेस के लिए। तो 1 टू 2 प्रोसेस के लिए ये फॉर्मूला हमने लगा दिया। ये फॉर्मूला लगा दिया तो वैल्यूज जो है पुट कर लेते हैं। T2 की वैल्यू हमें निकालनी है, T2 हमारे पास नहीं है। T1 की वैल्यू, T1, T1 हमारे पास था कितना था, 283, this is 283 kelvin equal to, अब P2 by P1, P1 की वैल्यू भी है हमारे पास और P2 की वैल्यू भी है, तो ये वाली वैल्यू एक ही यूनिट में ले लेंगे क्योंकि ये रेशियो है। चाहे आप इसको किलो पास्कल में लो, चाहे आप पास्कल में लो, चाहे मेगा पास्कल में लो, बट दोनों को एक ही यूनिट में रखना है। तो सिंपली क्या है, बार है तो बार में ही रखते हैं। 4 डिवाइड बाय 1, P2 की वैल्यू 4 बार है और P1 की वैल्यू 1 बार है। 4 divide by 1 raise to power 1.35 minus 1 divide by 1.35। तो यहां से T2 की वैल्यू आपके पास आएगी, T2 is equal to यह आ जाएगा, अ, 283 into 4 raise to power 1.35 minus 1 करेंगे तो कितना हो जाएगा, 0.35, और नीचे क्या आ जाएगा, 1.35। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो T2 आपके पास आ जाएगा, T2 की वैल्यू आ जाएगी four zero five, 405.4 kelvin. ये आपके पास आएगी T2 की value, T2 is equal to 405.4 kelvin, ये T2 आ गया। इसी टाइप से हम T4 की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। T4 की वैल्यू के लिए कौन सी प्रोसेस लेंगे, three to four, three to four process में, थ्री टू फोर प्रोसेस में फॉर्मूला लगा देंगे हम, T three by T four, T three by T four equal to, देखो यहां भी देखो प्रेशर तो वही है ना, P3 और P2 same है, या आप इसको ऐसे ही लिख लो P3 by P four raise to power. अब ये प्रोसेस कौन सी हो गई है, ये वाली PV raise to power 1.3 equal to constant, तो 1.3 माइनस 1 डिवाइड बाय 1.3। और P3 को क्या लिख सकते हैं, P3 को लिख सकते हैं P3 equal to P2 और P4 को P1 के इक्वल लिख सकते हैं। P3 को लिख सकते हैं P2 और P4 को लिख सकते हैं P1, raise to power ये हो जाएगा 0.3 डिवाइड बाय 1.3।
थ्री। और P2 की वैल्यू हमें पता है, P2 की वैल्यू फोर है और P1 की वैल्यू वन है, सॉरी P2 की वैल्यू फोर है और P1 की वैल्यू वन है। तो four divide by one raise to power zero point three divide by, इसकी पावर में आया zero point three divide by one point three. Okay, और यहां पर है V ये। तो अब यहां पे हमारे पास जो वैल्यू, जिस टेम्परेचर की वैल्यू गिवन है वो पुट कर देते हैं। टी थ्री की वैल्यू है three zero three, three zero three divide by T four, T four हमें निकालना है और this is four raise to power zero point three divide by one point three यहां पर लिख लेंगे। और यहां से आप कैलकुलेट करके जब निकालोगे, यहां से जब कैलकुलेट करके निकालोगे तो टी फोर की वैल्यू आएगी आपके पास T four is equal to two two zero kelvin. आप इसकी कैलकुलेशन करोगे तो यहां से वैल्यू आपके पास आ जाएगी टू ट्वेंटी केल्विन। तो ये हमारे पास दो टेम्परेचर, बाकी दो अननोन टेम्परेचर थे वो आ गए। अब इस क्वेश्चन को आगे डिस्कस करते हैं कि आगे कैसे सॉल्व करेंगे, इस सीओपी की वैल्यू को कैसे निकालेंगे। तो अब निकालते हैं हम सीओपी। सीओपी निकालने के लिए हमें पता है कौन सा फॉर्मूला लगाना है, COP equal to R E divide by W input, और कौन सा input, net input. Net input का मतलब क्या है, फॉर्मूला लगेगा हमारा R E divide by W of compressor minus W of expander. ये वाला फॉर्मूला हम यूज करेंगे, ये वाला फॉर्मूला निकालना, यूज करना पड़ेगा हमें। आर ई की वैल्यू अलग से निकालनी पड़ेगी, डब्ल्यू सी की वैल्यू अलग से निकालनी पड़ेगी और डब्ल्यू ई की वैल्यू अलग से निकालनी पड़ेगी, और फिर, फिर इस फॉर्मूले में पुट करेंगे, उसके बाद हमारे पा-, हमारे पास आ जाएगी सीओपी। तो सबसे पहले निकालते हैं आर ई। देखो आर ई के लिए तो फॉर्मूला लगा ही सकते हैं, कौन सा वाला, आर ई कहां से कहां तक होता है, यहां से फोर टू वन जो प्रोसेस में जो हीट एब्जॉर्ब होती है उसी को बोलते हैं आर ई। तो आर ई की वैल्यू को डायरेक्टली लिख सकते हैं is equal to H one minus H four. R E को क्या लिख सकते हैं, H one minus H four. और यहां पर जो रेफ्रिजरेंट यूज हो रहा है हमारा, कौन सा रेफ्रिजरेंट यूज हो रहा है, एयर। हमने क्वेश्चन में देखा था कि रेफ्रिजरेंट कौन सा यूज हो रहा है, एयर। और एयर क्या है, आइडियल गैस। और आइडियल गैस के लिए हम H is equal to C P T लगा सकते हैं। और आइडियल गैस के लिए क्या लगा सकते हैं, दिस इज आइडियल गैस, और आइडियल गैस के लिए हमें पता है H is equal to C P T लगा सकते हैं। तो H को लिख लेंगे सी पी टी, तो आर ई की वैल्यू आपके पास हो जाएगी C P into T one minus T four. H is equal to C P into T one minus T four. Values put कर देते हैं। एयर के लिए सीपी की वैल्यू, क्योंकि एयर रेफ्रिजरेंट है ना, तो एयर के लिए लेंगे। एयर के लिए सीपी की वैल्यू हो जाएगी one point zero zero five.
into T one की वैल्यू, टी वन की वैल्यू है 283 और T four, uh, sorry, T one minus T four, T four की वैल्यू है 220 माइनस 220। और अगर आप यूनिट लिखना चाहो तो यूनिट भी लिख सकते हो। सीपी की यूनिट क्या थी? Kilo joule per KG per kelvin, और टेम्परेचर की यूनिट केल्विन, तो केल्विन से केल्विन कैंसिल हो जाएगा, यूनिट आपके पास बचेगी किलो जूल पर केजी। यूनिट क्या बचेगी? किलो जूल पर केजी। तो आर ई की वैल्यू यहां से आप कैलकुलेट करके निकालोगे तो आर ई की वैल्यू आएगी 63.3, 63.3 किलो जूल पर केजी। तो हमारे पास आर ई की वैल्यू आ गई, आर ई की वैल्यू आ गई। एक तो चलो दूर हुआ हमारा कि आर ई की वैल्यू आ गई। अब हमें निकालना है work of compressor and work of expander. अब कंप्रेशन जो है वो आपका रिवर्सिबल एडियाबैटिक नहीं है, आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन नहीं है। और ये डिवाइस कौन सा है? ओपन सिस्टम डिवाइस है। ये डिवाइस कौन सा है? ओपन सिस्टम डिवाइस है। जो सारे के सारे डिवाइस यहां पर यूज होते हैं, ये स्टेडी फ्लो डिवाइस भी बोल सकते हो आप इनको, या ओपन सिस्टम डिवाइस भी बोल सकते हो। अब कह दोगे जी वो फॉर्मूला क्या लगा सकते हैं हम, कौन से वाला? ओपन सिस्टम डिवाइस है, स्टेडी फ्लो डिवाइस है, तो क्या हम वो फॉर्मूला लगा सकते हैं? W compressor is equal to कौन सा लेते थे हम? H two minus H one. क्या हम ये फॉर्मूला लगा सकते हैं? तो हम चेक कर लेते हैं कि ये फॉर्मूला क्या हम लगा सकते हैं कि नहीं लगा सकते। एक बार चेक कर लेते हैं। कैसे चेक करेंगे? स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन से। एस एफ ई ई, अगर एस एफ ई ई लगा के देखें तो क्या हम ये लगा सकते हैं? टेम्परेचर तो हमारे पास सभी हैं, 1 पे भी टेम्परेचर है, 2 पे भी है, 3 पे भी है, 4 पे भी है, और अगर ये फॉर्मूला लगा सकते हैं तो बहुत इजी हो जाएगा कंप्रेसर का वर्क निकालना। तो पहले चेक करते हैं कि ये फॉर्मूला लगा सकते हैं कि नहीं लगा, लगा सकते। अब इस फॉर्मूला, जो फॉर्मूला ड्राइव किया था हमने, इस फॉर्मूले में को ड्राइव करते हुए क्या था, देखो फॉर्मूला क्या था, H one plus Q plus kinetic energy भी थी, प्लस पोटेंशियल एनर्जी भी थी। सपोज करो उनको हमने नेग्लेक्ट कर दिया है, उसको तो स्टेडी फ्लो डिवाइस में नेग्लेक्ट कर देते हैं, उसको नेग्लेक्ट कर दिया है, is equal to H two plus W of control volume. यही फॉर्मूला था। इधर काइनेटिक एनर्जी और, अ, kinetic energy plus potential energy भी आएगी, यहां पर भी kinetic energy plus potential energy भी आएगी, उनको नेग्लेक्ट कर दिया। उनको नेग्लेक्ट करने के बाद यही एस एफ ई होती है, एस एफ ई ई कब? After neglecting आफ्टर नेग्लेक्टिंग कौन सी kinetic energy and potential energy changes. Kinetic energy में जो चेंज हो रहा है और पोटेंशियल एनर्जी में जो चेंज हो रहा है उसको नेग्लेक्ट करने के बाद जो हमारे पास इक्वेशन आती है वो ये वाली आती है। तो क्या इस इक्वेशन से हमें ये डब्ल्यू कंप्रेसर मिल सकता है? देखो W compressor control volume work की वैल्यू, डब्ल्यू सी वी की वैल्यू क्या आ रही है यहां पे देखो, H one minus H two plus Q one. अगर ये एडियाबैटिक प्रोसेस होती, अगर ये कौन सी प्रोसेस होती एडियाबैटिक, तो इसकी वैल्यू जीरो हो जाती। इसकी वैल्यू क्या हो जाती? जीरो। बट ये एडियाबैटिक प्रोसेस नहीं है। कौन सी प्रोसेस है? पॉलीट्रोपिक। और पॉलीट्रोपिक में वर्क ट्रांसफर भी होता है और हीट ट्रांसफर भी होता है। तो इसकी वैल्यू जो है ये नॉन जीरो है। ये क्या है? नॉन जीरो वैल्यू है। अगर नॉन जीरो वैल्यू है तो डब्ल्यू सी वी को आप H one minus H two नहीं लिख सकते। अगर ये नॉन जीरो वैल्यू है तो डब्ल्यू सी वी को H one minus H two नहीं लिख सकते। इसका मतलब ये वाला फॉर्मूला हम यहां पे अप्लाई नहीं कर सकते। हम यहां पर ये वाला फॉर्मूला भी अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आपने ये फॉर्मूला अप्लाई कर दिया तो इसका मतलब आपका क्वेश्चन गलत हो गया। हमें पहले चेक करना पड़ेगा कि ये फॉर्मूला हम अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। यहां से हमें पता चला कि ये तो पॉलीट्रोपिक प्रोसेस है और पॉलीट्रोपिक प्रोसेस में इस क्यू की वैल्यू, हीट ट्रांसफर की वैल्यू जीरो नहीं होती। अगर हीट ट्रांसफर जीरो नहीं होता तो W C V H one minus H two नहीं आएगा। तो नहीं आएगा, इसका मतलब ये फॉर्मूला भी अप्लाई नहीं कर सकते। तो फिर क्या अप्लाई कर सकते हैं? इसके बाद क्वेश्चन आता है कि अगर ये भी अप्लाई नहीं कर सकते तो फिर क्या अप्लाई कर सकते हैं? तो हम अप्लाई करेंगे ओपन सिस्टम वर्क का फॉर्मूला। एक और फॉर्मूला होता है W for open system. Open system के लिए फॉर्मूला होता है पॉलीट्रोपिक प्रोसेस में n divide by n minus one, n divide by n minus one into P one V one minus P two V two. ये वर्क होता है W for open system, n divide by n minus one into P one V one minus P two V two. ये वाला फॉर्मूला हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो ये वाला फॉर्मूला देखते हैं कैसे लगेगा यहाँ पर। तो W ऑफ कौन सा वन टू टू, कौन सी प्रोसेस के लिए? वन टू टू प्रोसेस के लिए। W for one two two is equal to one two two में एन की वैल्यू क्या है? एन वन। इसको हमने क्या लिया है? एन वन लिया है। तो यहां पर लिखेंगे N one divide by N one minus one into P one V one minus P two V two. But हमारे पास तो P की वैल्यू तो है, V की वैल्यू तो नहीं है, V1 की वैल्यू भी नहीं है और V2 की वैल्यू भी नहीं है। तो फिर से आ जाते हैं एयर के ऊपर।
फिर से कहां जाते हैं? एयर के ऊपर। एयर क्या है? आइडियल गैस, और आइडियल गैस के लिए PV equal to M R T होता है। आइडियल गैस के लिए PV equal to M R T, तो P1 V1 की जगह पुट कर देंगे M R T one और P2 V2 की जगह पुट कर देंगे M R T two. तो यहां से हमारे पास आ जाएगा N one divide by N one minus one into M R T one minus M R T two, W one two two. तो डब्ल्यू वन टू टू की वैल्यू आएगी N one by N one minus one, और एम आर यहां से भी और यहां से भी कॉमन ले लेंगे, एम इंटू आर यहां पर T one minus T two. अब इसमें चेक कर लेते हैं कि क्या-क्या हमारे पास अवेलेबल है और क्या अवेलेबल नहीं है। देखो एन वन की वैल्यू है, बिल्कुल है हमारे पास, ये रही एन वन की वैल्यू, और एम की वैल्यू, एम की वैल्यू हमारे पास नहीं है, एम की वैल्यू नहीं है। आर की वैल्यू एयर के लिए कितनी होती है? 0.287, एयर के लिए आर की वैल्यू वो यूज करेंगे। फिर टी वन भी है और टी टू भी है, तो सब कुछ है हमारे पास, बस, बस एम नहीं है। तो एम नहीं है, इसमें ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो रेफ्रिजरेशन इफेक्ट आया है वो भी पर यूनिट मास आया है। तो हम यहां पर क्या निकालेंगे? वर्क पर यूनिट मास निकालेंगे। वर्क पर यूनिट मास निकालेंगे तो दोनों तरफ मास से डिवाइड कर देंगे, दोनों तरफ मास से डिवाइड कर देंगे तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा। तो आपके पास लास्ट में यहां पर जो यूनिट आएगी वो भी किसमें आएगी? किलोजूल पर केजी में। तो यहां पर W one two divide by mass निकालेंगे, तो डब्ल्यू वन टू की डिवाइड बाय मास की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो W one two divide by mass, इसकी वैल्यू, वैल्यूज पुट करेंगे। देखो एन वन की value one point three five divide by one point three five minus one, okay. उसके बाद आर की value into zero point two eight seven into T one की value T one T one T one T one two eighty three minus T two, T one minus T two, T two कितना? Four zero five point four, four zero five point four, okay. तो ये आप, आप यूनिट्स भी चेक कर सकते हैं इसकी। अगर यूनिट्स देखेंगे, यूनिट कैसे देखेंगे? एन की कोई यूनिट नहीं होती है। आर की यूनिट क्या होती है? इस किलो जूल पर केजी पर केल्विन, और टेम्परेचर, इसकी टेम्परेचर की यूनिट केल्विन में, केल्विन से केल्विन कैंसिल, तो यूनिट आपके पास क्या आएगी? किलो जूल पर केजी। तो जब ये डब्ल्यू वन टू टू निकाला, W of one two two per unit mass ले रहे हैं, बाय मास लिख सकते हो इसको, या ऐसे भी लिख सकते हो, स्मॉल डब्ल्यू लिख लो इसको, this is W per unit mass, small W one two two is equal to, इसकी वैल्यू आप कैलकुलेट करोगे, जब आप इसकी वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो इसकी वैल्यू आएगी one thirty five point five one, इसकी वैल्यू आएगी Five kilo joule per KG. ये आपके पास आई W one two two, minus आएगा, सॉरी माइनस सामने आएगा क्योंकि टी टू की वैल्यू ज्यादा है और टी वन की वैल्यू कम है। तो यहां पर डब्ल्यू वन टू की वैल्यू माइनस आएगी, minus one three five point five kilo joule per KG. One two two process में आपके पास वर्क डन आ गया लेकिन नेगेटिव आया है। तो इसको देख लेते हैं एक बार। वन टू टू प्रोसेस क्या है? कंप्रेशन। और कंप्रेशन में क्या होता है? Work done on the system, क्योंकि आप बाहर से उसको कंप्रेस कर रहे हो, आप उसको कंप्रेस कर रहे हो तो work done on the system होता है। और work done on the system क्या होता है? नेगेटिव होता है। Work done on the system क्या होता है? नेगेटिव। तो डब्ल्यू कंप्रेशन की वैल्यू जो आएगी वो आएगी minus of W one two two. W compression की वैल्यू नेगेटिव आएगी तो डब्ल्यू कंप्रेशन जब आप निकालोगे तो ये आएगा minus W one two two. तो डब्ल्यू कंप्रेशन की value I this is equal to plus हो जाएगा ये प्लस वन थर्टी फाइव, क्योंकि यहां पर पहले ही माइनस और फिर दोबारा से माइनस से मल्टीप्लाई कर दोगे तो प्लस हो जाएगा, ये हो जाएगा one thirty five point five kilo joule per KG. तो ये आपके पास आ गई कंप्रेसर, कंप्रेशन वर्क की वैल्यू। इसी टाइप से हम एक्सपेंडर का वर्क भी निकाल सकते हैं। एक्सपेंशन प्रोसेस कहां से कहां तक हो रही है? थ्री टू फोर। तो W three two four is equal to क्या आएगा? N two divide by N two minus one, क्योंकि ये वाली प्रोसेस भी आपकी कौन सी है? पॉलीट्रोपिक। तो ओपन सिस्टम वाला वर्क ही इसमें भी आएगा, N two divide by N two minus one. और यहां पर थ्री टू फोर हो रही है तो P three V three minus P four V four, ये फॉर्मूला आएगा। यहां पर एन की वैल्यू क्या है? एन टू है थ्री टू फोर प्रोसेस में, और पी इनिशियल पॉइंट कौन सा है? थ्री, और फाइनल पॉइंट फोर है। तो P three V three minus P four V four, ये आएगी डब्ल्यू थ्री टू फोर की वैल्यू। तो इसमें भी ऐसे ही करेंगे, W three two four is equal to N two divide by N two minus one, और पी वी की जगह लिख लेंगे M R T three minus M R T four. Okay, तो यहां से फिर N two divide by N two minus one M R की वैल्यू बाहर निकाल लेंगे, यहां से T three minus T four. और हमें जो डब्ल्यू निकालना है वो निकालना है पर यूनिट मास, तो मास से डिवाइड कर देंगे, मास से मास कैंसिल हो जाएगा। आपके पास स्मॉल डब्ल्यू लिख लेते हैं, स्मॉल डब्ल्यू थ्री टू फोर, ये वैल्यू आ जाएगी। यहां पर वैल्यूज पुट कर देते हैं, एन टू की वैल्यू कितनी है? One point three divide by one point three minus one into R की value zero point two eight seven, T three की value three zero three minus T four की वैल्यू टू टू ट्वेंटी ओके, यूनिट्स भी आप फिर से चेक कर सकते हो। आर की unit kilo joule per KG per kelvin, N की कोई यूनिट नहीं होती है, और टेम्परेचर की unit kelvin into kelvin, kelvin से केल्विन कैंसिल हो जाएगा तो यूनिट आपके पास आ जाएगी किलो जूल पर केजी। तो ये भी किलो जूल पर केजी में, आर ई भी किलो जूल पर केजी में, और एक्सपेंडर का वर्क भी अगर किलो जूल पर केजी में आ जाएगा तो क्योंकि सीओपी की कोई यूनिट नहीं होती तो आर ई की जो यूनिट आई है वही कंप्रेसर के वर्क की यूनिट आनी चाहिए, वही एक्सपेंडर की यूनिट आनी चाहिए, एक्सपेंडर वर्क की। तो सब यूनिट सेम आ जाएगी तो सीओपी अपने आप डायमेंशनलेस हो जाएगा। तो ये भी किलो जूल पर केजी में आएगा और डब्ल्यू थ्री टू फोर इसकी वैल्यू आएगी one zero three point two kilo joule per KG. ये आएगी आपकी one zero three point two kilo joule per KG. This is W three two four. अब डब्ल्यू थ्री टू फोर ये वैल्यू आया है, लेकिन डब्ल्यू एक्सपेंडर, डब्ल्यू एक्सपेंडर की वैल्यू क्या होगी? देखो डब्ल्यू एक्सपेंडर का मतलब क्या है, ये वाली प्रोसेस थ्री टू फोर, और थ्री टू फोर प्रोसेस में एक्सपेंशन हो रहा है। एक्सपेंड, एक्सपेंड कौन करेगा? सिस्टम के अंदर से प्रेशर लगेगा ऐसे उसको एक्सपेंड करने के लिए, पिस्टन को ऊपर उठाने के लिए, या जो भी वॉल है वॉल को पीछे धकेलने के लिए क्या होगा, अंदर से प्रेशर लगेगा। तो अंदर से सिस्टम आपका वर्क कर रहा है। अब कौन वर्क कर रहा है? सिस्टम। तो work done by the system क्या लेते हैं हम? पॉजिटिव लेते हैं। Work done by the system positive, तो work done by the system हो गया यहां पर, और work done by the system positive है, तो W expander is equal to plus W three two four यही होगा। और डब्ल्यू एक्सपेंडर की वैल्यू आपके पास आ जाएगी, this is equal to one zero three point two kilo joule per KG. अब ये सारी वैल्यूज को, सारी वैल्यूज को सीओपी वाले फॉर्मूले में पुट कर देंगे तो सीओपी यहां से निकाल लेंगे। COP is equal to R E की वैल्यू 63.3 किलो जूल पर केजी है, यूनिट तो अपने आप कैंसिल हो ही जानी है, सबकी यूनिट सेम है। और डब्ल्यू कंप्रेसर की वैल्यू 135.5 माइनस डब्ल्यू एक्सपेंडर की वैल्यू 103.2। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो सीओपी की वैल्यू कैलकुलेट करने के बाद आएगी 1.96, ये आएगी सीओपी की वैल्यू। तो ये आई सीओपी की वैल्यू। तो यहां से इस टाइप से हम क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में जरूर जाके लिखिएगा, कमेंट जरूर करिएगा कि क्वेश्चन आपको कैसा लगा और इसका सॉल्यूशन क्या सही से एक्सप्लेन्ड है, या इसमें अगर कोई भी, अगर इसमें कोई भी सजेशन आप देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। ठीक है, तो आज इस लेक्चर में इतना ही, बाकी हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। Thank you so much.